bihar nagar nikay chunav को लेकर दोबारा तारीखों का ऐलान किया गया। 18 और 28 दिसंबर को जो मतदान की प्रक्रिया है वो होगी। बहरहाल इस चुनाव को लेकर अब भी कई सवाल हैं और इसी बीच Supreme Court में आज जो महत्वपूर्ण सुनवाई है उस पर हर किसी की निगाहें टिकी हुई है।
आ रहा है, Supreme Court के आदेश को नकार कर अपने हिसाब से नगर निकाय चुनाव कराने पर आमदा bihar सरकार के साथ साथ bihar राज्य निर्वाचन आयोग पर कोर्ट की अवमानना का केस चल सकता है।
बता दें आपको, बिहार में निकाय चुनाव को लेकर आज का दिन बेहद खास साबित हो सकता है। Supreme Court में इस मामले की सुनवाई होनी है। Supreme Court में बुधवार इस मामले पर तत्काल सुनवाई के लिए याचिका दायर की गई थी। कोर्ट से गुहार लगाई गई है कि वह तत्काल इस मामले पर सुनवाई करे और बिहार में कराए जा रहे निकाय चुनाव पर रोक लगाए।
इसके साथ ही आनन फानन में घोषित चुनाव करना लगभग तय लग रहा है। नगर निकाय चुनाव को लेकर Supreme Court में याचिका दायर करने वाले की ओर से बहस करने वाले वकील राहुल श्याम भंडारी ने First Bihar से बातचीत में केस से संबंधित कई पहलुओं पर विस्तार से प्रकाश डाला है।
जिस कोर्ट में ये मामला है उसमें 11वें नंबर पर केस को लिस्ट किया गया है। जरूरी जानकारी देते चले कि बिहार में निकाय चुनाव में पिछड़ों को आरक्षण को लेकर Supreme Court में पहले से मामला चल रहा है।
नगर निकाय चुनाव में पिछड़ों को आरक्षण को लेकर दायर याचिका में याचिकाकर्ता राहुल श्याम भंडारी ने फर्स्ट bihar से कहा कि 20 नवंबर को आनन फानन में जारी की गई चुनाव की अधिसूचना कोर्ट की अवमानना है।
Supreme Court ने पिछले 28 नवंबर को ही बिहार के अति पिछड़ा वर्ग आयोग को निकाय चुनाव में आरक्षण तय करने के लिए डेडिकेटेड कमीशन मानने से इनकार कर दिया था। हालांकि इस मामले में 5 दिसंबर को फिर से Supreme Court में सुनवाई हुई थी और कोर्ट की बेंच ने मामले की अगली सुनवाई 20 जनवरी 2023 को करने का आदेश दिया था।
28 नवंबर को ही Supreme Court ने स्पष्ट कर दिया था कि bihar राज्य अति पिछड़ा वर्ग आयोग एक डेडिकेटेड आयोग नहीं है।
इस तारीख से पहले ही बिहार में नगर निकाय चुनाव खत्म हो जाता।
सुप्रीम कोर्ट के आदेश को जारी करने में एक टाइपिंग मिस्टेक हुआ और क्रिमिनली बैकवर्ड क्लास कमीशन के बदले इकोनॉमिकल बैकवर्ड क्लास कमीशन लिखा गया, लेकिन ये टर्म भी निश्चित था और है कि इस मामले में इकोनॉमिकल बैकवर्ड क्लास कमीशन का कहीं कोई लेना देना नहीं और ना ही बिहार में कोई इकोनॉमिकल बैकवर्ड क्लास कमीशन है।
इस बीच बुधवार को Supreme Court में नई याचिका दायर की गई। इसमें Supreme Court से तत्काल मामले की सुनवाई करने की मांग की गई। कोर्ट में याचिकाकर्ता सुनील कुमार की तरफ से गुहार लगाई गई है कि इसमें कहा गया कि बिहार में निकाय चुनाव को लेकर Supreme Court में दायर याचिका में जस्टिस सूर्यकांत और जेके महेश्वरी की बेंच ने 28 नवंबर को bihar सरकार और bihar राज्य निर्वाचन आयोग को नोटिस जारी किया था और 28 नवंबर 2022 को ही डेडिकेटेड कमीशन के कामकाज पर रोक लगा दी थी।
वकील राहुल श्याम भंडारी ने कहा कि नगर निकाय चुनाव में आरक्षण के मामले में जिस क्रिमिनली बैकवर्ड क्लास कमीशन शामिल है, उसे Supreme Court के डेडिकेटेड कमीशन मानने से साफ इनकार कर दिया।
इसके बावजूद bihar राज्य निर्वाचन आयोग ने 30 नवंबर को एक चुनाव अधिसूचना जारी की, जिसमें अति पिछड़ा वर्ग आयोग को डेडिकेटेड कमीशन बताते हुए उसकी रिपोर्ट के आधार पर चुनाव कराने की घोषणा की गई, जबकि कोर्ट पहले से उसे डेडिकेटेड आयोग मानने से इनकार कर चुका है।
28 नवंबर के आदेश के कहने पर जो गलती थी उसे सुधार कर 1 दिसंबर को नया आदेश निकाल दिया गया। उसमें साफ है कि Supreme Court के अति पिछड़ा वर्ग आयोग को डेडिकेटेड कमीशन नहीं मानता है, जबकि निकाय चुनाव में आरक्षण के लिए Supreme Court का कई बार फैसला आ चुका है कि पिछड़े वर्ग को तभी आरक्षण दिया जा सकता है जब राज्य सरकार एक डेडिकेटेड कमीशन बनाए जो राजनीतिक तौर पर पिछड़े वर्गों की पहचान करे और उसकी सिफारिश में आरक्षण का प्रावधान किया जा सके।
याचिकाकर्ता के मुताबिक ये Supreme Court के 28 नवंबर और 1 दिसंबर के आदेश का जानबूझकर किया गया उल्लंघन है। आज के Supreme Court की सुनवाई का सभी को इंतजार है। आपको याद दिला दें कि कोर्ट में दायर बुधवार वाली याचिका में कहा गया कि 5 दिसंबर को भी इस मामले की सुनवाई Supreme Court की बेंच में हुई थी। इसमें मामले की सुनवाई जल्द कराने की गुहार लगाई गई थी, क्योंकि बिहार में चुनाव की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है।
वकील श्याम भंडारी ने कहा कि Supreme Court के आदेश के बाद एक दिन में राज्य सरकार का निर्वाचन आयोग को रिपोर्ट सौंपना, उसी दिन निर्वाचन आयोग द्वारा चुनाव की अधिसूचना जारी कर देना हैरान करने वाला वाकया है।
कोर्ट ने 5 दिसंबर की सुनवाई के दौरान मौखिक तौर पर पूछा था कि आशंका का आधार क्या है, पिछड़ों को आरक्षण देने के मामले में ट्रिपल टेस्ट का पालन नहीं किया जा रहा है।
bihar राज्य निर्वाचन आयोग ने चुनाव की अधिसूचना में ये तक नहीं जिक्र किया है कि अति पिछड़े वर्ग आयोग ने कौन सी सिफारिशें की और उनके आधार पर कैसे आरक्षण दिया गया।
उस दिन Supreme Court की बेंच ने मौखिक तौर पर कहा था कि जरूरत पड़ने पर बाद में भी इस मामले में आदेश दिए जा सकते हैं।
ये भी हैरान करने वाली बात है कि राज्य निर्वाचन आयोग अपनी अधिसूचना में अति पिछड़ा वर्ग आयोग को डेडिकेटेड आयोग करार दे रहा है, वह भी तब जब Supreme Court उसे डेडिकेटेड आयोग मानने से इनकार कर चुका है।
5 दिसंबर को कोर्ट में सुनवाई के समय राज्य निर्वाचन आयोग की 30 नवंबर की चुनाव अधिसूचना के कागजात और उस पर रोक लगाने का आवेदन कोर्ट में प्रस्तुत नहीं किया गया। याचिकाकर्ता ने Supreme Court के रिकॉर्ड में bihar राज्य निर्वाचन आयोग की अधिसूचना और उस पर रोक लगाने का आवेदन दे दिया है और जब चुनावी प्रक्रिया पर फैसला सुप्रीम कोर्ट को लेना है तो निश्चित तौर पर आज का दिन बेहद खास माना जा रहा है और हर किसी की निगाहें सुप्रीम कोर्ट के आज के सुनवाई पर है कि क्या कोर्ट कोई बड़ा फैसला लेगा।
वकील राहुल श्याम भंडारी ने कहा कि उन्होंने 1 दिसंबर को ही की बेंच के समक्ष bihar राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा अधिसूचना जारी करने की जानकारी दी। इसके बाद कोर्ट में आवेदन माहेश्वरी की बेंच ने 1 दिसंबर को बिहार में निकाय चुनाव पर रोक।
तमाम राजनीतिक गलियारों से जुड़ी हर एक खबर आपको फर्स्ट bihar में मिलेंगी। बने रहे First Bihar Jharkhand के साथ।